Hey guys welcome to my channel Trickinfo मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका आज की इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, आप लोगों को पता तो होगा कि उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से स्टूडेंट्स को मोबाइल और लैपटॉप मिल रहे हैं। जो मोबाइल स्टूडेंट्स को मिल रहा है वो सैमसंग कंपनी का है और जब हम उस फ़ोन को ऑन करते हैं तो उसके अंदर नॉक्स Security Lock लगा रहता है। ना तो वो ऑन होता, ना ही हमारा फ़ोन आगे बढ़ता है। प्लस ये भी समझ में नहीं आता कि करना क्या है। तो आज की इस वीडियो में आपको पूरा लाइव प्रोसेस बताऊंगा और समझाऊंगा कि आपको उस लॉक को ऑन कैसे करना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, तभी आपको समझ में आएगा।
तो ये हमारा फ़ोन है जो कि सैमसंग का है और इसमें इस तरीके का लॉक लग रहा है, ठीक है ना। यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। तो इसे करने के लिए सबसे ऊपर देखिए कि लोगो बन रहा है, इस पर पाँच से छः बार जल्दी जल्दी टैप करिए और यहाँ पे एक कोड डालने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको कोड डालना है फोर फाइव सिक्स सेवन। आपको चारों में ही फोर फाइव सिक्स सेवन डालना है और इसके बाद नीचे एंड का ऑप्शन आ रहा है, उस पर क्लिक करना है। तो मैं जल्दी से फोर फाइव सिक्स सेवन डाल के नीचे एंड पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से हमारा जो फ़ोन है रीस्टार्ट हो जाएगा और ये प्रोसेस में जा रहा है। स्टार्ट करना है मुझे, टर्म एंड कंडीशन करनी है, ओके। इसके बाद से नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नीचे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है और ये हमारा नॉक्स सिक्योरिटी सिस्टम ऑन हो रहा है। इसमें मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। ये पहला तरीका है, अगर इससे हो जाएगा तो अच्छी बात है। यहाँ पे एक तरह का एरर बना हुआ आ गया, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, पावर बटन दबा के फ़ोन को ऑफ़ करना है, ठीक है। मैंने फ़ोन को ऑफ़ कर दिया। अब मेरे को फ़ोन को रिबूट करना है, यानी कि पावर बटन दबाना है और वॉल्यूम अप बटन, मुझे दोनों को एक साथ दबा के रखना है। और इसके बाद जब फ़ोन हमारा ऑन हो जाएगा, इसके बाद वॉल्यूम अप वाले को दबा के रखना है थोड़ी देर तक, लगभग दस से बारह सेकंड तक, ठीक है ना। इससे हमारा फैक्ट्री डाटा रीसेट का जो ऑप्शन होता है वो आ जाएगा हमारे सामने। तो वेट कर लेते हैं थोड़ा सा। तो हमारे सामने ये ऑप्शन आ गया। यहाँ पे नीचे wipe data factory data reset का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करना है और इसके बाद फैक्ट्री डाटा रीसेट पे हमें ओके कर देना है, ठीक है। इससे हमारे जो फ़ोन का फैक्ट्री डाटा रीसेट हो जाएगा और वापस से हमारा फ़ोन ऑन हो जाएगा। मैं पूरा रिबूट करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। स्टार्ट करने के बाद जैसे पहले करा था वैसे ही करके आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, और वापस से हमारी जो नॉक्स सिक्योरिटी है वो रीसेट हो जाएगी, ठीक है। इस बार आपको इसे ओके करना है जो एरर वाला ऑप्शन आ रहा है, और यहाँ पे ऊपर यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। जो आपकी स्क्रीन पर यूज़र नेम और पासवर्ड डाल रहा है यही आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा, जो आपकी स्क्रीन पर यूज़र नेम और पासवर्ड आ रहा है आपको वही फिल करना है और ओके कर देना है, ठीक है। तो अब हमारा फ़ोन यहाँ पे रीस्टार्ट हो रहा है, वेट कर लेते हैं प्रोसेस में।
तो देखिए ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है यहाँ पे। और यहाँ पे अब आप बेस में देखिए, यानी कि बॉटम में देखिए दो ऑप्शन आ रहे हैं, मिनिमाइज़ का और बैक करने का। तो पहले मैं मिनिमाइज़ पे क्लिक करके देख लेता हूँ कुछ ऑप्शन आ रहा है कि नहीं आ रहा है इसके अंदर। और ऊपर आप लोग देख सकते हैं टेस्ट डिवाइस सक्सेसफुल लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं मिनिमाइज़ करके देख लेता हूँ पहले क्या ऑप्शन आ रहा है। तो ये मिनिमाइज़ नहीं हो रहा है, एक बार और करके देख लेता हूँ, नहीं हो रहा, मैं बैक करता हूँ। बैक करने के बाद यहाँ पे डन का ऑप्शन आ चुका है, यानी कि मेरा जो डिवाइस है वो स्टार्ट हो चुका है। एक बार स्वाइप अप कर देता हूँ ऊपर की तरफ और यहाँ पे ओके का ऑप्शन आ रहा है। ओके करने के बाद एग्री करना है। एग्री करते ही जो मेरा फ़ोन है वो स्टार्ट हो चुका है। अब मेरे फ़ोन के अंदर जो एप्लीकेशन है वो रिबूट हो रही है, यानी कि वो अपडेट हो रही है। ये ऑफलाइन होता है सब कुछ, इसमें आपको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ से हमारा जो फ़ोन है स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। देखा आप लोगों ने, बिल्कुल इसी तरीके से आपका जो फ़ोन आपको मिला है स्टूडेंट्स को, उस पर जो नॉक्स Security Lock लगा हुआ है, इसी तरीके से आपको इसे ऑन करना है और बिल्कुल इसी तरीके से आप अपने फ़ोन को स्मार्टली ईजीली स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही सर्विस सेंटर जाना है, ना किसी सॉफ्टवेयर वाले के पास जाना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। आई होप सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो guys, thanks for watching this video and subscribe this channel.